हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। एक बहुत अच्छी न्यूज़ मैं आपको देने वाला हूं। जो स्टूडेंट CSIR NET या set exam की तैयारी कर रहे हैं या UGC NET exam की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यहाँ पे UGC Chairman ने एक ट्वीट किया और इस ट्वीट के माध्यम से बताने की कोशिश करिए कि PhD qualification for the appointment as an assistant professor would be optional from 1 July 2023। अब आप बोलोगे सर पहले भी तो ऑप्शनल ही थी, मतलब अगर आप NET या set exam qualify हैं तो भैया PhD नहीं भी हो तो भी आप Assistant Professor के लिए एलिजिबल हैं। पर भैया मैं आपको बताना चाह रहा हूं, यहां पे एक और अपडेट था कि अगर आप 2021 तक आपने PhD कर रखी है तो यार आप वहां पे एलिजिबल हैं Assistant Professor के लिए। पर ड्यू टू कोविड इस योग्यता को 2023 तक एक्सटेंड कर दिया गया था। मतलब अगर आप जुलाई 2023 तक PhD नहीं भी हैं और NET क्वालिफाई हैं तो आपको Assistant Professor के लिए एलिजिबल माना जाएगा। पर यह खत्म होने वाली थी 1 जुलाई 2023 को, इसलिए आज इस ट्वीट को करना पड़ा। उन्होंने वापस इसको यहां पे बोला गया है कि भैया अगर आप PhD नहीं भी हैं, अगर आप NET, सेट और स्लेट क्लियर है तो भैया ये आपकी मिनिमम एलिजिबिलिटी माना जाएगा। PhD यहां पे ऑप्शनल है, मतलब PhD नहीं भी है तो भी आप यहां पे Assistant Professor के लिए योग्य माने जाएंगे। अब आप बोलोगे सर एमपीपीएससी है, आरपीएससी, अलग-अलग स्टेट पे वैकेंसीज निकल रही है सर, वहां पे तो NET और सेट को माना गया है कि आप अगर NET सेट क्लियर हैं तो आप Assistant Professor। अरे भैया यही तो बताना चाह रहा हूं कि 2021 से 2023 के बीच में जितनी भी वैकेंसीज निकलेगी वहां पे मिनिमम क्वालिफिकेशन NET और सेट को माना गया है या PhD को माना गया है। पर 1 जुलाई 2023 के बाद यहां पे PhD को मैंडेटरी करने वाले थे, क्योंकि ड्यू टू कोविड 2021 तक तो मैंडेटरी था, पर कोविड की वजह से इसको 2023 तक एक्सटेंड कर दिया गया था। इसलिए यहां पे यह ट्वीट किया गया है कि अगर बाई चांस आपने PhD नहीं कर रखी है, आप NET या set exam क्लियर है, तो भी आप यहां पे Assistant Professor के लिए अब से एलिजिबल माने जाएंगे फ्रॉम 1 जुलाई 2023। ये बहुत ही अच्छी न्यूज है। जो स्टूडेंट यहां पे CSIR NET या set exam या UGC NET exam के बाद किसी भी कॉलेज में Assistant Professor बनना चाह रहे हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी टेंशन होती थी यहाँ पे, सर NET exam qualify करो, उसके बाद फिर PhD करो, बहुत लंबा प्रोसेस आता था और लोग इसके बारे में बोलते भी थे, अरे भाई NET exam clear करके क्या कर लोगे, है ना, बाद में PhD करना है, रिसर्च करना है, फिर ये करना है, फिर वो करना है, फिर आप Assistant Professor के लिए वैकेंसी निकल रही, वहां पे वापस इंटरव्यू देना है, फिर टेस्ट देना है, तो बहुत लंबा प्रोसेस होता था। पर अब यहाँ पे अगर आप NET set exam clear है तो भैया आप किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में Assistant Professor के लिए योग्य माने जाएंगे। PhD को यहां पे ऑप्शनल कर दिया गया है। और यहां पे जो गजट नोटिफिकेशन आया है, इस गजट नोटिफिकेशन के अंदर यहां पे जो पॉइंट है, इस पॉइंट को पढ़ने की कोशिश करेगा। ये 3.10 जो पॉइंट है, इस 3.10 पॉइंट के अंदर बोला गया है कि NET, SET, SLET shall be the minimum criteria for the direct recruitment to the post of assistant professor for the all higher education institute. ये आज ही सुबह का ट्वीट है, मतलब 5 जुलाई 2023।
को UGC Chairman के द्वारा ट्वीट किया गया है और ये गजट नोटिफिकेशन है जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं। अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस ट्वीट के लिंक से आप ट्विटर पे जाके देख सकते हैं जो कि वहां पे उन्होंने ट्वीट किया है। अब बात बोलोगे सर कि इससे पहले होता क्या था। देखो नॉर्मली ये आप देखेंगे यहाँ पे एक आर्टिकल है जो कि मैंने वेबसाइट से निकाला और इस आर्टिकल में यह था कि 2021 तक PhD मैंडेटरी था, पर ड्यू टू कोविड इसको 1 जुलाई 2023 तक एक्सटेंड कर दिया गया था कि 1 जुलाई 2023 तक अगर आप PhD नहीं हैं, अगर आप NET सेट क्वालिफाई हैं तो आपको एलिजिबल माना जाएगा, पर 1 जुलाई 2023 के बाद आपको PhD कंपलसरी है। इसको अब यहां पे हटा दिया गया है कि PhD कंपलसरी नहीं है। आप अगर PhD नहीं भी हैं, अगर आप NET सेट हैं तो आपको एलिजिबल माना जाएगा। अब NET सेट को मिनिमम एलिजिबिलिटी मान लिया गया है, PhD ऑप्शनल है। So this is very good information to the those who want to be assistant professor in the higher education या कॉलेजेस के अंदर। अब बात करेंगे सर पहले क्या होता था। तो पहले यहां पे यह होता था कि आपका जो मास्टर उसमें 55% होना चाहिए, क्वालिफिकेशन NET सेट होना चाहिए था और candidate with the PhD were exempted for the NET and SET. जिनका PhD था उनको NET और सेट से यहां पे क्या कर दिया गया था, एग्जेम्प्टेड कर दिया गया था फॉर द Assistant Professor. अब आपके मन में सवाल उठेगा कि सर पहले क्या होता था, तो भैया 2021 तक तो यहां पे PhD को मैंडेटरी माना गया था और साथ में यह बोला गया था कि 55% के साथ आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए, NET और सेट आप यहां पे क्वालिफाई होने चाहिए और साथ में आपकी PhD भी यहां पे होनी चाहिए, है ना, 2021 तक। पर ड्यू टू कोविड इसको फिर एग्जेम्प्ट कर दिया गया था कि भैया ठीक है, अगर आप PhD नहीं भी हैं, अगर आप NET सेट हैं तो भैया आप 1 जुलाई 2023 तक आपको यहां पे एग्जेम्प्ट किया जाता, उसके बाद PhD मैंडेटरी हो जाएगी, ये यहां पे बोला गया था। पर अब जो इंफॉर्मेशन यहां पे निकल के ही, अब क्या हुआ है कि भैया आप 55% के साथ मास्टर्स कर रखा हो, NET सेट या स्लेट आप एग्जाम क्वालिफाई हैं तो भैया PhD अब ऑप्शनल है, अब मैंडेटरी नहीं है। The PhD qualification is made for the optional, NET SET SLET exam is the minimum criteria for the direct recruitment for the assistant professor in the any university, any college या any state government जो कि वैकेंसी निकालती है उसके लिए, है ना। तो ये अपडेट है जो कि रिसेंट मैंने यहाँ पे आज का जो ट्वीट है उसके माध्यम से आपको देने की कोशिश करी है। तो जो भी स्टूडेंट यहाँ पे NET एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UGC है, चाहे CSIR है, चाहे स्टेट के आपने set exam क्वालिफाई किए हैं, तो ये बहुत ही अच्छी न्यूज है आप लोगों के लिए कि भैया अब आप डायरेक्ट किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के लिए Assistant Professor के लिए आप एलिजिबल हो गए। भैया PhD अगर आप बाद में फ्यूचर में जैसे आपको एसोसिएट प्रोफेसर बनना है या प्रोफेसर बनना है तब आपको PhD चाहिए, पर आप जब एंट्री करना चाहते हैं उस टाइम पे PhD is not a mandatory, it's a optional and this is very good news for the students. जो स्टूडेंट यहाँ पे UGC या CSIR NET exam qualify कर चुके हैं या set exam क्वालिफाई कर चुके हैं, प्लीज कमेंट करके बताइए कि ये न्यूज आपके लिए कितनी अच्छी है।
और अपनी खुशियां कमेंट बॉक्स में आप व्यक्त कर सकते हैं। जो स्टूडेंट यहाँ पे PhD कर चुके हैं और वो सोच रहे हैं कि सर हम एलिजिबल है कि नहीं है, भैया आप तो एलिजिबल हो ही हो, पर अब जो NET सेट वाले हैं उनको PhD करने की जरूरत नहीं है, वो एक बार गवर्नमेंट जॉब लगने के बाद बाद में PhD कर सकते हैं। और स्टूडेंट जो भी यहाँ पे CSIR NET exam mathematics के साथ तैयारी करना चाह रहे हैं तो मेरी बुक्स अमेजॉन पे अवेलेबल है, इवन ये फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है, तो आप इसको बाय कर सकते हैं।